Hello guys, welcome to your YouTube channel pupil teacher. तो आज का Mega Practice Set बहुत हेल्पफुल होने वाला आपके लिए अगर आप टेट की तैयारी कर रहे हो। आज के जो हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो हमारे रहने वाला नरेशन वाला सेट। अगर आप टेट या फिर किसी और कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन भी कर रहे हो फिर भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इंग्लिश सेक्शन से हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज की वीडियो में टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ इनके रूल्स को भी हम एक बार यहाँ पे रिवाइज कर लेंगे। अगर आपने रूल्स की डिटेल वीडियो नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो, वहाँ पे आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे और अलग-अलग प्लेलिस्ट भी आपको मिल जाएगी। हर एक सेक्शन की इंग्लिश की अलग से प्लेलिस्ट है, हिंदी की अलग से प्लेलिस्ट है। तो फिलहाल आज की वीडियो में जो हम डिस्कस करेंगे वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है, तो सभी क्वेश्चंस को आप नोट डाउन कर सकते हो। तो करते हैं अपनी वीडियो को शुरू।
तो नरेशन के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में हम बात करेंगे। तो क्वेश्चन हमारे पास, he said what a beautiful scene, साथ में हमारे पास एक्सक्लेमेशन का साइन लगा हुआ है। It mean यहाँ पे जो आप इसको सॉल्व करोगे तो एक्सक्लेम्ड आएगा। तो यहाँ पे आपने देखना है कि आखिर एक्सक्लेम कहाँ है, तो ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी आपके पास है, ही एक्सक्लेम्ड, ही एक्सक्लेम्ड। बाकी ऑप्शन नंबर सी और ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे नहीं है। It means यहाँ पे दो ऑप्शन, या तो ए है या बी है। तो उसके बाद दैट का यूज़ हमेशा होता है, he said that, he exclaimed that, he asked that. तो दैट आपके पास सिर्फ ऑप्शन नंबर ए में है। It mean जो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए है वो बिल्कुल सही। He exclaimed that it was a very beautiful scene. आज की वीडियो में आपने सारे डाउट्स क्लियर करने हैं अपने। कभी भी क्वेश्चन में आपको इस तरीके का जैसे सेंटेंस था, थोड़ा कंफ्यूजन हो जाती है, इतने रूल्स आप याद नहीं कर सकते हो, तो आपने हमेशा देखना है अगर कहीं पे भी विश्ड होता है तो उस बात में दैट होता है, एक्सक्लेम that होता है, आस्क्ड that होता है, सेड that होता है, टोल्ड that होता है, टेल्स that होता है। दैट का यूज़ आप हमेशा करते हो नरेशन में, इस चीज़ को ध्यान में रखना। कहीं पे भी अगर आपको दैट ना दिखे it mean वो तो आपका ऑप्शन बिल्कुल ही नहीं है, जहाँ ही आपको दैट दिखता है वो आपका सही ऑप्शन होता है। पहला रूल और पहली ट्रिक आपके पास ये है क्वेश्चन को सॉल्व करने की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, my cousin said inverted comma start, यानी कि जो स्पीच है वो स्टार्ट हो गई है। My roommate had snowed throughout the night. अब देखो आपके पास है my cousin said, कहीं पे भी आपके पास सैड होता है तो वो सैड that में होता है। सबसे पहले तो आप ये देख लो आखिर सैड that कहाँ पर है आपके पास दिया हुआ। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे सिर्फ ऑप्शन नंबर ए में दिया है my cousin said that. Told me होता अगर यहाँ पे सेड टू होता, अगर सेड होता तो सेड that होता है। रूल नंबर टू याद रखना, हमेशा इसको ध्यान रखना आपने। कहीं पे भी सेड होगा तो वहाँ पे सेड ही रहता है, सेड that होता है, यानी कि अगर आपके पास सेड टू होता है तो जाके टोल्ड that होता है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे सिर्फ ऑप्शन नंबर ए में आपके पास सेट दिया हुआ है, it means जो आपका ऑप्शन नंबर ए है वो बिल्कुल सही है। यहीं से आपको पता लग गया कितना ईजी हो जाता है अगर आप रूल्स को याद रखोगे। It mean option A सही है, my cousin said that her roommate snored throughout the night. एक और दूसरा रूल है यहाँ पे लगा हुआ, अगर आपके पास हैड यूज़ होता है साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होती है तो आप हैड को ओमिट कर लेते हो, हटा देते हो और वहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हो।
और कहीं पे भी वर्ब की सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म यूज़ होती है तो आप हैड का यूज़ करते हो वर्ब से पहले। यहाँ पे हमारे पास वर्ब से पहले हैड था, इसका मतलब यहाँ हमारे को हटाना था। बट अगर यहाँ पे जो हमारे पास वर्ब दे रखा है यहाँ पे, अगर उससे पहले हैड का यूज़ नहीं किया गया होता तो हम वहाँ पे हैड का यूज़ करते, साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ करते। ये हमारे पास रूल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन है हमारे पास, he said inverted comma start I was writing an application to the mayor about the pathetic condition of road. तो यहाँ पे देखो he said है, मतलब यहाँ पे he said that होएगा। तो अगर हम he said that देखते हैं वो सब सेंटेंस में, it mean ये सही है। और कहीं पे भी आपके पास आय दे रखा होता है उसको हम चेंज करते हैं ही या शी में। अगर हमारे पास ही की बात होगी तो ही में, अगर शी की बात होगी तो शी में। यहाँ आय है उसको हम चेंज करेंगे ही में, it mean सब में यहाँ पे ही में चेंज हुआ हुआ है। फिर था हमारे पास रूल, अगर हमारे पास कहीं पे भी वॉज और वर होता है साथ में वर्ब में I N G लगा होगा, जैसे कि यहाँ पे वॉज का यूज़ हुआ हुआ है, साथ ही साथ यहाँ पे राइटिंग है, तो हम क्या करेंगे, तो हम हमेशा had been plus I N G लगेगा, राइटिंग का राइटिंग लगेगा, बट कहीं पे भी वॉज और वर होगा वहाँ पे हम हमेशा हैड बीन का यूज़ करेंगे। तो इस रूल को याद रखना। अब हम देखेंगे आखिर ही के बाद हैड बीन राइटिंग कहाँ लिखा है, वो आपका है ऑप्शन नंबर सी में, देख लो हैड बीन, हैज़ बीन मत देखना, हैज़ और हैव नहीं बल्कि हैड बीन। वॉज और वर होगा साथ में I N G लगा होगा तो हमेशा हैड बीन प्लस I N G ही लगेगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है, इसको ध्यान में रखना, ये ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, my cousin said my roommate snored throughout the night. ये वाला क्वेश्चन हमने पहले डिस्कस किया, बट क्वेश्चन में थोड़ा बहुत चेंजिंग थी। वहाँ पे मैंने रूल बताया था आपके पास, कहीं पे भी वर्ब के सेकंड और थर्ड फॉर्म दे रखी होती है, यानी कि ईडी लगा होता है, उससे पहले हम हमेशा हैड का यूज़ करते हैं। और बताया था अगर हमारे पास कहीं पे भी सेंटेंस में हैड साथ में वर्ब की सेकंड या थर्ड फॉर्म लगी होती है तो हम हैड को हटाते हैं। और अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे जो है आपके पास नोट यानी कि ईडी लगा है, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है, इससे पहले हमारे पास हैड का यूज़ नहीं किया गया। अब हमने सिर्फ सेंटेंस में ये देखना है आखिर हैड का यूज़ कहाँ किया गया है। सबसे पहले तो देखो सैड है तो मतलब सैड का बनेगा सैड that, और वो है हमारे पास सिर्फ ऑप्शन नंबर सी में। और साथ ही साथ आप देख लो यहाँ पे हैड का यूज़ भी ऑप्शन नंबर सी में ही किया है। It means जो आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आपका बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्योंकि नरेशन के जितने मैंने रोल बताए गए हैं अभी तक, वीडियोस देखोगे जो बच्चे ग्रुप में उनको पीडीएफ्स भी दिए हैं मैंने नरेशन के, वही रोल आपके हर जगह लगते हैं। अब क्वेश्चन देखो, she said I have been teaching English for seven year now. तो यहाँ देखो आपके पास she said मतलब सैड that use होएगा और वो तो सब में है, ये आपका फिर यहाँ पे नहीं लगेगा।
नेक्स्ट है आई। आई का मतलब है, मतलब यहाँ पे आपको अब ही या शी का यूज़ करना है। यहाँ पे शी की बात हुई तो हम शी का यूज़ करेंगे और जो शी है वो भी आपके पास सब में यूज़ हुआ हुआ है। तब था यहाँ पे हैव बीन टीचिंग। आपके पास एक रूल है, कहीं पे भी आपके पास has been plus I N G लगता है या हैव बीन साथ में I N G लगता है, तो आप उसको हमेशा जब चेंज करते हो इनडायरेक्ट सेंटेंस में तो आप वहाँ पे हमेशा had been plus I N G का यूज़ करोगे। It means यहाँ पे जैसे कि हमारे पास हैड बीन का ही यूज़ करना पड़ेगा, साथ में I N G का टीचिंग है ना, तो टीचिंग में देखो I N G लगा है। अगर टीच होता तो यहाँ पे हम ये वाला रूल नहीं लगाते, बट यहाँ पे टीचिंग है
तो it mean यहाँ पे हम हैड बीन का यूज़ करेंगे। तो देखो ऑप्शन नंबर ए में तो हैड बीन नहीं है, ये तो बाहर हो गया। ऑप्शन नंबर बी आपके पास है had been, option number C had है तो ये भी नहीं है, और ऑप्शन नंबर डी में भी आपके पास हैड बीन टीचिंग है और ऑप्शन नंबर बी में भी। बट यहाँ पे जो ऑप्शन बी आपका है वो सही है। क्यों? क्योंकि जो नाउ है वो आपका चेंज हुआ है एट that time, जो नाउ है वो आपका चेंज होता ही है। और ऑप्शन नंबर डी में नाउ का नाउ ही लिखा है, it mean आपका जो ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, father told him inverted comma start why did you cheat in the exam. तो यहाँ पे जो आप देखो कि एग्ज़ाम के बाद जो है वो आपका क्वेश्चन वाचक चिन्ह है, it mean यहाँ पे आस्क हो रहा है। और जो आपका आस्क होता है, चाहे आपके पास रिक्वेस्ट होता है, वो हमेशा रिक्वेस्टेड लगता है, मतलब थर्ड फॉर्म लगती है ईडी। पहली बात यहाँ पे आस्क्ड का यूज़ होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका बाहर हो गया। Father asked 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 him why. अब आपके पास यहाँ पे लगता है रूल, अगर आपके पास कहीं पे भी डिड का यूज़ होता है, ठीक है, तो आप हमेशा वहाँ पे हैड का यूज़ करते हो। और यहाँ पे अगर आप देखो कि हैड है आपके पास ऑप्शन नंबर बी में भी है और ऑप्शन नंबर सी में भी है, बट यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही है, क्योंकि ही हैड होता है, हैड ही नहीं होता है। आपके पास हमेशा हैड के बाद वर्ब लगता है और वर्ब में भी थर्ड फॉर्म लगती है। It mean यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, Rajesh said inverted comma start I bought a car yesterday. सबसे पहले देखो राजेश सेड है, मतलब सेड that का यूज़ होगा। ऑप्शन नंबर ए आपका पहले बाहर हो गया क्योंकि यहाँ पे टोल्ड है, बल्कि हम सेड that का यूज़ करेंगे। अब जो आपका आय है वो आपका ही और शी में होता है, और जो राजेश है यहाँ पे लड़के का नाम मतलब ही का यूज़ होगा। ऑप्शन नंबर सी बाहर। अब बचते हैं ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर डी। अब लगेगा हमारा दूसरा रूल। हमारे पास है, अगर कहीं पे भी हमारे पास वर्ब की सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म यूज़ होती है, देखो जो ब्रॉट है वो फर्स्ट है, बॉट नहीं होता फर्स्ट फॉर्म, यानी कि यहाँ पे हमारे पास वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ नहीं हुई है, मतलब सेकंड और थर्ड फॉर्म यूज़ हुई है। सेकंड और थर्ड फॉर्म जहाँ भी यूज़ होती है वहाँ पे हम हमेशा हैड का यूज़ करते हैं, साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब आपके पास दो बचे थे, एक तो आपके पास बचा था ऑप्शन बी और ऑप्शन डी। अब आपने देखा है आखिर हैड का यूज़ कहाँ किया गया है, तो हैड का यूज़ आपका किया गया है ऑप्शन नंबर डी में, और साथ ही साथ देखो यस्टरडे को भी लिखा गया है इन द प्रीवियस डे। तो it mean जो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी है वो बिल्कुल सही है। कहीं पे भी वर्ब के सेकंड और थर्ड फॉर्म यूज़ होती है वहाँ पे हम हमेशा हैड का ही यूज़ करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, रोहन सेड टू मी। तो देख लो यहाँ पे सेड टू है, मतलब टोल्ड में होगा यहाँ पे चेंज। साथ ही साथ अब सेंटेंस शुरू होता है, मतलब जो हमारी स्पीच है वो शुरू हो गई है। If I hear any news I will phone you. तो यहाँ पे टोल्ड वाला जो रूल था वो तो यहाँ पे फेल हो गया। क्यों? क्योंकि यहाँ सब में टोल्ड दिया है, तो ये वाला रूल यहाँ नहीं लगेगा। तो टोल्ड मी that तक तो सब में बिल्कुल सही है। अब इसके बाद अब हम इसको चेंज करेंगे तो हम यहाँ पे वुड का यूज़ करेंगे या शुड का यूज़ करते। वुड और शुड का यूज़ क्यों करेंगे? कहीं पे भी आपके पास विल और शैल दिया होता है, क्योंकि यहाँ पे I will है, मतलब यहाँ पे वुड और शुड का यूज़ होगा। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे वुड आपके पास है ऑप्शन नंबर सी में और ऑप्शन नंबर डी में। बट अगर आप देखो ऑप्शन नंबर सी में यहाँ पे हैड का यूज़ भी किया गया है और वुड का यूज़ भी किया गया है, दोनों एक साथ नहीं होके यूज़, सिर्फ वुड का वुड होगा, अगर हैड होगा तो सिर्फ हैड होगा, अगर आपका शुड होगा तो शुड होगा, वहाँ पे दो चीज़ यूज़ नहीं होती है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। Rohan told me that if I heard any news he would phone me. तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। ये याद रखना कहीं भी, भी हैड और वुड सेम नहीं आएगा, इकट्ठा नहीं आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, he said to me inverted comma start, यानी कि स्पीच आपकी शुरू हो गई है। You did not help me in my financial crisis. तो आपके पास रूल अब शुरू होता है। पहला तो है यहाँ पे सेड टू है, तो मतलब यहाँ पे टोल्ड मी that होएगा और वो आपके पास सब में यूज़ हुआ हुआ है, ही टोल्ड मी that. अब जो आपका यू है वो आपका चेंज हो गया यहाँ पे आई में, यानी कि ही था तो आई में हो गया, यहाँ पे आपके पास शी होता तभी आई में ही चेंज होता। तो यहाँ पे अब did not आपके पास यहाँ पे रूल बताएगा। आपके पास रूल है कहीं पे भी आपके पास did not use होता है, साथ ही साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज़ होती है, तो आप उसको हमेशा चेंज करते हो हैड not साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब आपने देखना है आई के बाद हैड not कहाँ पे यूज़ हुआ है, तो आप देखोगे हैड not दो जगह में यूज़ हुआ है, ऑप्शन नंबर बी में भी और ऑप्शन नंबर डी में भी।
मैंने बताया था हैड not के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, बट बीन का यूज़ मैंने नहीं बताया था, तो it mean option number D यह नहीं है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, हैड नॉट हेल्प्ड। हेल्प में कौन सी फॉर्म लग गई आपकी? वर्ब की थर्ड फॉर्म। कहीं पे भी आपके पास सेंटेंस में did not होता है या डिड होता है तो आप हमेशा हैड साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म का ही यूज़ करते हो। It means यहाँ पे आपका सही ऑप्शन है option number B. Next question है हमारे पास, my friend said to me, inverted comma start मतलब स्पीच शुरू होगी, has your father return from Calcutta. कहीं पे भी इज होता है, हैज़ होता है, have starting में होता है, वहाँ पे आप हमेशा क्वेश्चन पूछते हो। It mean यहाँ पे आपके पास क्या है, आस्क हो रहा है। आस्क की थर्ड फॉर्म यूज होगी आस्क्ड, और आस्क्ड सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी, वो आपका बिल्कुल सही है। ये आपने हमेशा ध्यान में रखना। कहीं पे भी आपके पास क्वेश्चन पूछा जाता है, कहीं पे भी फर्स्ट में is, has, have, are use होता है तो मतलब वहाँ पे आस्क्ड हो रहा है, और आपने देखना आस्क्ड कहाँ है, वो वाला आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। It mean option number B यहाँ हमारा बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Rahul said I will manage here after. तो यहाँ पे सेड that he use होगा और वो सब में है, मतलब Rahul said that, I change हो जाएगा आपका ही में, और विल आपके पास रूल है, विल आपका वुड में, शेल आपका शुड में। विल और शेल जहाँ भी होता है, विल और शेल वो आपका वुड और शुड में कन्वर्ट हो जाएगा। अब आपने देखना ही के बाद वुड का यूज़ आखिर कहाँ कहाँ किया गया है, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी, इन दोनों में से आपका बिल्कुल सही हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे वुड का यूज़ हुआ हुआ है। मैनेज भी दोनों में है, चलो ठीक है। और आपके पास यहाँ पे हेयर आफ्टर, और आपके पास रूल है कहीं पे भी आपका हेयर होता है वो देयर में चेंज हो जाता है, और देयर होता है वो आपका हेयर में चेंज हो जाता है। अगर आपने रूल्स नहीं देखे चैनल पे जाके देखना, वहाँ पे वीडियो अभी भी लाइव है। तो हेयर आफ्टर का there after हो जाएगा। It means यहाँ पे जो आपका ऑप्शन सी है वो बिल्कुल सही है। ऑप्शन नंबर ए में आपका हेयर आफ्टर ही रखा हुआ है, बट ऑप्शन नंबर सी में चेंज किया गया there after, और हमारे पास रूल ये बता रहा है हेयर का देयर होता है, देयर का हेयर होता है। तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, mother told her son why are you leaving the house early today. तो यहाँ पे मदर टोल्ड हर सन है, और साथ में अगर आप स्पीच को देखोगे वहाँ पे क्वेश्चन वाचक चिन्ह है, it mean यहाँ पे क्वेश्चन किया गया है आस्क्ड। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे सिर्फ ऑप्शन नंबर सी में आस्क्ड नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका बाहर हो गया। ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, डी भी हो सकता है। तो यहाँ पे हर सन, हर सन, हर सन ठीक है, वाई वाई ठीक है। अब है यहाँ पे are you living, आपके पास रूल है कहीं पे भी आपके पास इज एम आर होता है, साथ ही में वर्ब में I N G लगा होगा, मतलब यहाँ पे देखो लीव में लगा है I N G living, are you living, तो इज एम आर होगा साथ में I N G लगा होगा, वो आपका हमेशा चेंज होता है, वॉज वर में साथ में I N जी ही लगता है। अब आपने देखना है कि आखिर यहाँ पे वॉज लिविंग कहाँ पे है,
और अगर आप देखोगे यहाँ पे वॉज का यूज़ आपके पास किया गया है, ऑप्शन ए में भी है, बी में भी है और डी में भी है। और आप हमेशा यूज़ करते हो ही वॉज, ही वॉज, और ही वॉज है आपके पास बी और डी में। वॉज के बाद लिविंग भी ठीक है। और जो आपका टुडे था वो आपको चेंज हो जाता है हमेशा that day में, टुडे का टुडे नहीं रहता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। Mother asked her son why he was leaving the house early that day. कहीं पे भी आपके पास टुडे होता है, यस्टरडे होता है, टुमारो होता है, लास्ट में वो हमेशा चेंज होता है। Then होगा, देयर होगा, नाउ होगा, वो हमेशा चेंज होता है, उसको ध्यान में रखना। बाकी रूल आपको पता है, कहीं पे भी is M R होता है, साथ में I N G होता है, वॉज वर में, और साथ में I N G लगता है, और वॉज वर से पहले हमेशा ही शी लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Pinky said to Gaurav, inverted comma start, will you help me in my work just now. साथ में आपका क्वेश्चन वाचक चिन्ह है, it mean यहाँ पे आपके पास क्वेश्चन किया गया यानी कि आस्क हुआ हुआ है। तो आपने देखना आस्क का यूज़ यहाँ पे कहाँ कहाँ हुआ है। तो दो ऑप्शन है आपके पास, ऑप्शन नंबर बी और ऑप्शन नंबर सी में आपके पास आस्क का यूज़ हुआ हुआ है। तो it mean या तो बी होगा या सी होगा। तो पहले हमारे को पता लग गया दो ऑप्शन है यहाँ पे। अब देखो विल, आपके पास रूल है विल और शैल होगा वो आपका वुड और शुड में होगा। अब देखो आप वुड का यूज़ कहाँ किया गया है, और वुड का यूज़ आपका ऑप्शन नंबर सी में हुआ है। It mean option number C आपका बिल्कुल सही है। Pinky asked Gaurav if he would help her in her work just then. Now change हो गया, देखो आपका साथ में यहाँ पे then में। कहीं पे भी आप कभी भी डाउट होगा या कहीं भी कंफ्यूजन होगी आपके पास, याद रखना आपके पास रूल है, रूल को ही लगाओगे कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगी, क्योंकि दो ऑप्शन दिख गए तो हमारे अब यहाँ पे कंफ्यूजन हो जानी थी। बट हमारे पास रूल बताता है कहीं पे भी विल होता है वो आपका वुड में चेंज होगा, तो हमने यहाँ वुड लगाया और हमें पता लग गया जो ऑप्शन नंबर सी है हमारा वो बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, he says inverted comma start I do not want to play any more. तो he says है, कहीं पे भी आपके पास सेज होता है वो आपका हमेशा रहता है सेज that में चेंज होता है। अगर आपके पास सेज टू होता है वो आपका चेंज होता है टेल्स टू में, बट यहाँ सेज था तो यहाँ पे सेज that होगा और आपके पास चारों ऑप्शन में दे रखा है। अब बात ये आती है आई की, आई आपका चेंज होगा यहाँ पे ही में, इट में, या तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए सही है या ऑप्शन नंबर डी। बट हमारे पास रूल बताता है अगर आपके पास कहीं पे भी डू और डज होता है साथ में नॉट का यूज़ होता है तो आप हमेशा वहाँ did not का यूज़ करोगे। मतलब यहाँ पे आएगा he did not want to play any more. It mean यहाँ पे जो आपका ऑप्शन नंबर डी है वो बिल्कुल सही है। कहीं पे भी do does not होता है वो हमेशा आपका did not में चेंज होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, he said to me inverted comma start I do not believe you. Said to है मतलब यहाँ पे टोल्ड में चेंज होगा, तो यहाँ पे आएगा ही टोल्ड मी that. तो यहाँ ही टोल्ड मी that आपके पास सिर्फ ऑप्शन नंबर डी में है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। बाकी रूल लगा के देखो तो यहाँ पे do not है और आई का ही में चेंज हो गया, do not आपका did not में चेंज होता है, ये अभी अभी हमने बात की थी। कहीं पे भी do not होगा या डज not होगा वो आपका did not में चेंज होगा, इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the chemistry teacher said diamond is the hardest element. अब देखो एक रूल था आपके पास, अगर कहीं पे भी इज एम आर आपके पास यूज़ हो रहा है सिंपली, तो आप हमेशा वहाँ पे इज एम आर में ही रखते हो। साथ ही साथ अगर कोई रियलिटी या ट्रुथ या ट्रस्ट की बात होती है वो वाला सेंटेंस भी हमारा बिल्कुल सेम रहता है। तो अगर यहाँ क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन था हमारे पास द केमिस्ट्री टीचर सेड, यानी कि सेड है तो सेड that ही होगा आपके पास, यहाँ पे ट्रोल्ड वगैरह कुछ नहीं यूज़ होगा, सेड that होगा, और वो दे रखा है सिर्फ ऑप्शन नंबर डी में, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। The chemistry teacher said that diamond is the hardest element. यहाँ पे देखो इज एम आर जो दिया है यहाँ पे इज है वो हमने वॉज वर में चेंज इसलिए नहीं किया क्योंकि एक तो अगर आपके पास कहीं भी ट्रुथ या रियलिटी की बात होती है वो आपका सेम रहता है, साथ ही साथ अगर आपका is M R simply use किया गया होता है वो हमेशा सेम रहता है is M R, but changing होगी अगर वहाँ पे प्लूरल या सिंगुलर को देख करके। अगर वहाँ पे प्लूरल की बात होगी तो आप आर का यूज़ कर लोगे, अगर वहाँ पे सिंगुलर की बात होगी तो आप वहाँ इसका ही यूज़ करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, she said to him inverted comma start why do not you go today. साथ में यहाँ पे क्वेश्चन वाचक चिन्ह लगा है, यानी कि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, तो यहाँ पे हम आस्क का यूज़ करेंगे और आस्क में हमेशा ईडी लगता है, थर्ड फॉर्म लगती है आस्क्ड, तो यहाँ आस्क्ड होगा, यानी कि यहाँ पे या तो ऑप्शन ए सही है या बी है या सी है। अब हमने पता लगाना है सेंटेंस को देख के जो आपके पास अंदर दे रखा है वो है do not. Rule बताता है कहीं पे भी do not होता है या डज not होता है वहाँ हम हमेशा did not का यूज़ करेंगे। अब आपने देखना है कि आखिर did not कहाँ है, तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी में भी है और ऑप्शन नंबर सी में भी है, तो ये वाला रूल तो हमने लगा लिया। और अब हमारे पास फिर से दो ऑप्शन आ गए, या तो बी या सी। अब हम देखेंगे कि आखिर जो टुडे है उसको कहाँ पे चेंज किया गया है। अगर आप देखोगे ऑप्शन नंबर बी में है टुडे को that day लिखा गया है, ऑप्शन नंबर सी में टुडे ही लिखा गया है, तो ऑप्शन नंबर बी सही है क्योंकि टुडे को हम हमेशा चेंज करते हैं, यस्टरडे होता है, टुमारो होता है, वो वाला हमेशा हमारा चेंज होता है। यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, he said I have been a great mentor. तो आपके पास रूल बताता है कहीं पे भी सेड होता है तो सेड that में चेंज होएगा आपके पास। तो यहाँ पे आपके पास जो सेड that है वो आपका ऑप्शन नंबर ए में, बी में, डी में, ऑप्शन नंबर सी बाहर। अब आपका आई चेंज होएगा ही में, और ही का यूज़ भी चलो तीनों ऑप्शन में हुआ हुआ है। अब रूल आता है हमारे पास, अगर हमारे पास कहीं पे भी हैव बीन साथ में हैज़ बीन यूज़ होता है तो हम हमेशा वहाँ पे हैड बीन का यूज़ करते हैं। अब हमने देखना कि हैड बीन कहाँ पे यूज़ हुआ है। तो हैड बीन का यूज़ देखो हमारे पास ऑप्शन नंबर ए में हुआ हुआ है। It mean option number A हमारा बिल्कुल सही है, हमारे पास यही रूल था, कहीं पे भी हैज़ बीन होता है, हैव बीन होता है तो आप उसको हैड बीन में चेंज करोगे, या फिर has been plus I N G होगा या have been plus I N G होगा, तब भी आप उसको had been plus I N G में चेंज करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, she said to me you should drive the car tomorrow. तो यहाँ पे देखो आपके पास चार ऑप्शन में है, पहले शी एनकरेज्ड है, बी में ऑर्डर है, तो ऑर्डर तो यहाँ नहीं हो रहा है पहली बात, तो ऑप्शन नंबर बी बाहर हो गया। और सेट टू हमेशा हमारे पास टोल्ड में चेंज होता है, सेज में नहीं होता है। ऑप्शन नंबर सी भी बाहर, या तो ऑप्शन नंबर ए है हमारे पास या ऑप्शन नंबर डी है। एनकरेज मी, तो मी भी ठीक है, टू भी ठीक है। ड्राइव द कार, अब देखो यहाँ पे जो टुमारो है उसको हम चेंज करेंगे, बाकी सब सेंटेंस सेम रहेगा, बट जो टुमारो है वो चेंज हो जाएगा हमारे पास द नेक्स्ट डे। हमेशा चेंज होता है, टुमारो यस्टरडे होगा, टुडे होगा, वो चेंज होता है। और ऑप्शन नंबर डी में चेंज नहीं हुआ था, इट मीन जो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, he said inverted comma start, जो आपका स्पीच थी वो शुरू हो गई है, टू एंड टू मेक फोर। ये ऐसा क्वेश्चन है जो आपसे बहुत बार पूछा जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, और इसका आंसर आपने कमेंट बॉक्स में बताना है, आखिर यहाँ पे आपका सही ऑप्शन कौन सा है।
क्वेश्चन है हमारे पास, don't make noise in the library the librarian said.
तो ये
आपके पास ऐसे क्वेश्चन कहीं भी आते हैं तो वहाँ पे आप आखिर किस तरीके से सॉल्व करोगे। मैंने बताया था अगर आपके पास क्वेश्चन वाचक चिन्ह होता है तो वहाँ पे आस्क्ड होता है, अगर कहीं रिक्वेस्ट के बाद होता है तो रिक्वेस्टेड होता है, बट यहाँ पे एक ऑर्डर दिया जा रहा है, don't make the noise in the library. तो यहाँ एक प्रकार का क्या है, हमें ऑर्डर दिया गया था कि लाइब्रेरी में नॉइज़ नहीं करो, शरारत मत करो। इट मीन्स यहाँ पे आप ऑर्डर्ड लिखोगे, और जो ऑर्डर्ड है वो सिर्फ हमारे पास एक ही ऑप्शन में दे रखा है, option number B. It mean option number B हमारा बिल्कुल सही है। The librarian ordered me not to make noise in the library. जो लाइब्रेरियन था उसने क्या ऑर्डर दिया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the teacher said inverted comma start, यानी कि जो स्पीच है वो शुरू हो गई है, the earth moves round the sun.
देखो जो हमारे पास रियलिटी होती है, ट्रुथ होता है, या हिस्ट्री होती है, या हैबिट्स होती है, वो हमारी एज it is रहती है। अगर हिस्ट्री की बात करेंगे तो वो आपकी सेम रहती है, अगर आपकी कोई हैबिट्स है वो बिल्कुल सेम रहेंगी, और जो रियलिटी है, जो ट्रुथ है, वो भी आपका बिल्कुल सेम रहता है। The earth moves around the sun, मतलब ये आपका रियलिटी, जो अर्थ है वो क्या है, सन के चारों ओर घूमती है। तो टीचर ने कहा, तो यहाँ देखो टीचर सेड है, तो मतलब जहाँ पे भी सेड होता है उसको हम सेड that में चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ पे या तो आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है या option number B, the teacher said that, the teacher said that the earth moves around the sun. देखो आपके पास जो क्वेश्चन है वहाँ पे मूव्स है ना कि मूव्ड है, और मैंने कहा है कि जब भी ट्रुथ या रियलिटी होती है वो बिल्कुल सेम रहती है, वहाँ पे आपका कोई भी चेंज नहीं होगा। It mean जो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी है वो बिल्कुल सही है। The teacher said that the earth moves around the sun. यहाँ पे आप मूव्स का मूव नहीं लिखोगे क्योंकि आपके पास रियलिटी आए, ट्रुथ आए, या फिर कहीं पे इतिहास आए, या कोई हैबिट्स की बात होती है, वो आपकी सेम रहेगी, वहाँ आप बिल्कुल भी चेंज नहीं करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the tailor said to him, inverted comma start, speech शुरू हो गई है, will you have the suit ready by tomorrow evening. It means यहाँ पे आपका क्वेश्चन वाचक चिन्ह है, मतलब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, मतलब यहाँ आस्क्ड आएगा। और अगर आप देखोगे तो आस्क्ड आपके पास चारों ऑप्शन में है, the tailor asked, the tailor asked him. तो यहाँ पे आपके पास जो विल होता है, आपके पास एक रूल है, अगर कहीं पे भी आपके पास विल होता है वो आपका हमेशा चेंज होता है वुड में। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो वुड है वो आपके पास ऑप्शन नंबर बी में भी है और ऑप्शन नंबर सी में भी है। It means हमारे पास या तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि हमारे पास यही रूल है, अगर कहीं भी विल होता है उसको हम वुड में चेंज कर लेते हैं। बट अगर आप क्वेश्चन को देखोगे तो यहाँ पे है will you have, it means have आपका हैव में ही रहेगा, क्योंकि हमने विल को चेंज कर लिया वुड में, तो हैव आपका चेंज नहीं होगा, हैव आपका हैव रहेगा। तो जो आपके पास हैव है वो देखो ऑप्शन नंबर सी में है और ऑप्शन नंबर बी में आपके पास हैड यूज़ हुआ है। It mean जो आपका ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही है। The tailor asked him if he would have the suit ready by the next evening. और आप देख सकते हो जो टुमारो इवनिंग थी उसको आपने चेंज भी यहाँ पे किया हुआ है नेक्स्ट इवनिंग में। It mean option number C आपका यहाँ बिल्कुल सही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, he said to his servant, inverted comma start, go away at once. तो देखो यहाँ पे गो अवे एट वंस ये एक आपके पास रिक्वेस्ट तो बिल्कुल ही नहीं है, क्योंकि रिक्वेस्ट में आपके पास प्लीज़ का यूज़ किया जाता है। अगर आप प्लीज़ करते हो प्लीज़ गो अवे, तो आप वहाँ पे एक रिक्वेस्ट कर रहे हो, it mean यहाँ पे रिक्वेस्ट नहीं आएगा, ऑप्शन नंबर ए आपका नहीं है।
फिर यहाँ पे देखो ना तो यहाँ पे क्वेश्चन वाचक चिन्ह है, तो यहाँ पे बी और सी भी बाहर हो गए क्योंकि यहाँ कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा, आस्क्ड नहीं है। यहाँ पे एक प्रकार का ऑर्डर दिया गया है, go away at once. It mean यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, he ordered his servant to go away at once. यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। अगर ऐसे क्वेश्चंस कभी भी आते हैं ना आपके पास तो हमेशा इसी तरीके से सॉल्व करना। देखो क्वेश्चन वाचक चिन्ह नहीं था तो हमने बी और सी को बाहर कर लिया, और रिक्वेस्टेड में हमेशा आपके पास ज़्यादातर प्लीज़ का यूज़ किया होता है, प्लीज़ गो अवे, तो यहाँ पे रिक्वेस्ट आता, बट यहाँ प्लीज़ वगैरह का यूज़ नहीं किया गया, it mean यहाँ एक ऑर्डर ही दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Pawan said to me, inverted comma start, आपकी स्पीच शुरू हो गई है। If I hear any news I will phone you. तो देखो यहाँ पे आपके पास पवन सेड टू, मतलब सेड टू है मतलब टोल्ड में चेंज होएगा, और टोल्ड आपके पास सब में है, it means यहाँ पे टोल्ड वाला रूल आपका यूज़ नहीं होगा। अब बात आती है स्पीच की, तो आप देखोगे यहाँ पे I will है, और कहीं पे भी आपका विल होता है वो आपका हमेशा वुड में चेंज होता है, और जो वुड का यूज़ है आपके पास वो हुआ है ऑप्शन नंबर सी में और ऑप्शन नंबर डी में। या तो आपके पास ऑप्शन नंबर सी सही है या आपके पास ऑप्शन नंबर डी सही है। और आपके पास सिर्फ वुड he will था तो वो वुड में चेंज हुआ, सिर्फ वुड ही यूज़ करेंगे हम। बाकी अगर आप ऑप्शन नंबर सी में देखोगे तो यहाँ पे he had heard any news, तो हैड का यूज़ तो यहाँ होना ही नहीं था, it mean यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। Pawan told me that if he heard any news he would phone me, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी है। क्यों? क्योंकि सबसे पहले हमने देखना था विल आपका चेंज होता है वुड में, और आपके पास दो ऑप्शन में था, और सिर्फ आपका वुड ही लगना था यहाँ पे, हैड का तो यूज़ होना ही नहीं था, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी बाहर हो गया और ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the lady said to him inverted comma start why have not you paid the house rent. तो यहाँ देखो आपके पास है पहले the lady said to, अगर सेड टू होता है वो आपका टोल्ड में चेंज होता है, बट यहाँ पे अगर आप देखोगे क्वेश्चन वाचक चिन्ह लगा हुआ है स्पीच में आपके पास, it mean यहाँ पे हम टोल्ड वाला नहीं बल्कि आस्क्ड वाले को प्रेफरेंस देंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका हो सकता है, ऑप्शन नंबर सी हो सकता है, ऑप्शन नंबर डी हो सकता है। हिम हिम तक ठीक है, वाई आपका वाई रहता है, it mean या तो आपका ऑप्शन नंबर सी है अब या ऑप्शन नंबर डी है। अब हम पता करेंगे have not, आपके पास रूल है अगर आपके पास कभी भी have not होता है या हैज़ not होता है तो वो हमेशा आपका हैड not में चेंज होता है। अब आप देखो हैड not कहाँ पे यूज़ हुआ है, तो हैड not आपके पास यूज़ हुआ है ऑप्शन नंबर सी में। It means जो ऑप्शन नंबर सी है आपका वो बिल्कुल सही है। The lady asked him why he had not paid the house rent. यहाँ पे हम हैड का यूज़ किया, इससे हमें पता लगा क्योंकि रूल हमारे पास कहीं पे भी have not होता है या हैज़ not होता है वो हमेशा आपका हैड not में ही चेंज होगा। तो कहीं भी आपको ऐसे क्वेश्चन दिखते हैं सिर्फ आपने हैड not को देखना कहाँ है, फिर आपका क्वेश्चन क्या बिल्कुल सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, the captain said to his man stand at ease. आपके पास देखो अटेंशन और स्टैंड एट ईज होता है तो वो आपके पास एक प्रकार की क्या है, कमांड दी जाती है। तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन नंबर डी है वो बिल्कुल सही है, the captain commanded his man to stand at ease. तो आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। कहीं पे भी आपके पास अटेंशन आ जाता है तो वहाँ पे भी आप क्या है कमांडेड लिखोगे, उससे आपको पता लग जाएगा आखिर आपका कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Ajit said inverted comma start I was playing football. तो अजित सेड है तो मतलब सेड that होएगा और ये आपके पास सब में है और आई आपका चेंज हो जाएगा यहाँ पे ही में, क्योंकि अजय किसी लड़के का नाम है, ठीक है। अब हम रूल लगाएंगे, आपके पास एक रूल है, कहीं पे भी आपके पास was were plus I N G का यूज़ होता है, आप वहाँ पे हमेशा हैड बीन का यूज़ करते हो और वर्ब में I N G लगा रहता है। मतलब वॉज का जो आपके पास चेंज होएगा यहाँ पे वो हैड बीन में चेंज होएगा। तो आपने देखना है आखिर हैड बीन कहाँ पे यूज़ हुआ है, और ये आपका यूज़ हुआ है ऑप्शन नंबर सी में। It mean जो आपका ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the teacher said to Ram inverted comma start, यानी कि स्पीच शुरू हो गई है। When did the bus leave, साथ में क्वेश्चन वाचक चिन्ह, it mean यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया, यहाँ पे आप आस्क्ड का यूज़ करोगे। अब यहाँ पे आस्क्ड हमारे पास दो ऑप्शन में यूज़ है, ऑप्शन नंबर ए और option number D. It mean या तो ऑप्शन ए सही है या ऑप्शन डी। बट हमारे पास एक रूल था, कहीं पे भी हमारे पास डिड का यूज़ होता है सेंटेंस में, स्पीच में, हम हमेशा उसको हैड में कन्वर्ट करते हैं। अगर did not होता है तो हैड not होता है, अगर did he होता है तो हैड यूज़ होता है। तो आप देखोगे यहाँ पे साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होती है हैड के बाद में, और हैड का यूज़ आपके पास हुआ हुआ है ऑप्शन नंबर डी में, हैड लेफ्ट। देखो लीव की थर्ड फॉर्म भी लगी है left, it means option number जो डी है हमारा वो बिल्कुल सही है यहाँ पे। The teacher asked Ram when the bus had left. Next question है हमारे पास, he said inverted comma start, speech शुरू हो गई आपकी, how much is left to do. तो यहाँ पे आपके पास देखो क्वेश्चन वाचक चिन्ह मीन्स क्वेश्चन आस्क्ड हुआ है, तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन समय आस्क्ड है और हाउ का यूज़ हुआ हुआ है, मच का यूज़, चलो ठीक है। फिर हमारे पास रूल था कहीं पे भी हमारे पास इस एम आर का यूज़ होता है तो हम वहाँ पे वॉज वर का यूज़ करते हैं, साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म हमारी यूज़ होती है। तो अब हम देखें कि वॉज या वर का यूज़ कहाँ हुआ है। तो वॉज और वर का यूज़ यानी कि जो वॉज है उसका यूज़ हमारे पास ऑप्शन नंबर सी में हुआ है और ऑप्शन नंबर डी में। साथ में वर्ब की थर्ड फॉर्म लगनी है, मतलब डू का डन बन जाएगा और डन हमारे पास ऑप्शन नंबर सी में हुआ है। It mean जो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, he said to me inverted comma start I am going to Chennai tomorrow.
तो यहाँ देखो he said to है, तो यहाँ पे आप टोल्ड का यूज़ करोगे, और जो टोल्ड है ही टोल्ड वो आपके पास ऑप्शन नंबर बी में और ऑप्शन नंबर सी में। It means या तो हमारे पास यहाँ ऑप्शन नंबर बी सही हो सकता है या ऑप्शन नंबर सी। अब इसका पता हम लगाएंगे। अब देखो आई आपका चेंज हो गया, ही में चल रहे हुए, ठीक है। तो आपके पास रूल है, अगर कहीं पे भी इज एम आर का यूज़ होता है प्लस I N G लगता है, मतलब गो में देखो गोइंग है और ए एम का यूज़ हुआ है, तो रूल है अगर कहीं भी इज एम आर का यूज़ होगा साथ में I N G लगा होगा तो हम उसको हमेशा चेंज करते हैं वॉज वर में, साथ में I N G लगता है। अब देखो जो वॉज का यूज़ है वो हमारे पास हुआ है ऑप्शन नंबर सी में और ऑप्शन नंबर बी में हमारे पास इज का यूज़ हुआ है, तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी सही है, ऑप्शन नंबर बी हमारा बाहर हो गया। तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी सही है, he told me that he was going to Chennai the next day. साथ में जो हमारे पास टुमारो था उसको चेंज कर लिया हमने the next day में। साथ ही साथ जो इज एम आर होगा उसको आपने हमेशा चेंज करना है वॉज या वर में, अगर आपका I N G लगा होता। अगर आपका इज एम आर है और साथ में आपके पास फिर उसको चेंज करना है तो वॉज वर में अगर चेंज करोगे तो आपके पास वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी अगर वहाँ पे I N G नहीं लगा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, he said to me, inverted comma start, speech आपकी शुरू हो गई है, what are you doing now, साथ में क्वेश्चन वाचक चिन्ह, it means यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है और जहाँ भी हमारे पास क्वेश्चन पूछे जाते हैं हम वहाँ पे हमेशा आस्क्ड का यूज़ करते हैं। It means यहाँ पे आपके पास या तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है या आपके पास ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, इन दोनों में ऐसे आपके पास हो सकता है। बट आप हमेशा मी के बाद यहाँ पे जैसे व्हाट का यूज़ था तो आप व्हाट का यूज़ करोगे, if what नहीं करोगे। यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। और दूसरा रूल था हमारे पास, अगर कहीं पे हमारे पास इज एम आर होता है साथ में I N G लगा होता है तो वो हमारा वॉज वर में चेंज होता है, साथ में I N G लगता है। जैसे कि यहाँ पे are you doing, do में क्या लगा था I N G, तो यहाँ पे लगेगा वॉज डूइंग। और जो आपका नाउ होता है वो आपका हमेशा चेंज होता है then में। कहीं भी लास्ट में नाउ होता है, टुमारो होता है, टुडे होता है, यस्टरडे होता है, टू नाइट होता है, तो आप हमेशा उसको चेंज करते ही करते हो, इसको आपने ध्यान में रखना। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, he told her I want to meet your father. तो मतलब लड़का बोल रहा है लड़की को, तो यहाँ पे आपने कंफ्यूज नहीं होना, लड़का मतलब यहाँ पे आए है वो आपका ही है, तो मतलब जो आए है वो ही में चेंज होगा, जो आपके पास योर है वो आपका हर में चेंज होएगा। तो ही टोल्ड सब में है, हर भी चलो ठीक है। That, that के बाद जो आए है वो आपका चेंज होएगा ही में, तो ही आपके पास या तो ऑप्शन नंबर बी में या आपका ऑप्शन नंबर डी, इन दोनों में से कोई भी सही हो सकता है। और वांट की थर्ड फॉर्म यूज होगी, ठीक है, वांटेड होएगा। टू मीट, अब देखो जो यूअर है ना वो लड़की को बोल रहा है लड़का, तो यूअर की जगह क्या आएगा, हर। तो इट मीन्स यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर बी है आपका वो बिल्कुल सही है, क्योंकि ऑप्शन नंबर डी में तो यूअर ही लिखा है, यूअर का आपको चेंज करना है हर में। और जो आया था वो आप लड़के के लिए यूज़ कर रहे हो, यहाँ पे लड़का चाहता है ना तो आए मतलब लड़का ही, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है आपका। He told her that he wanted to meet her father. Next question है हमारे पास, the man said to his son, inverted comma start, can you go to the town now. तो यहाँ पे आपके पास देखो साथ में क्वेश्चन वाचक चिन्ह है, इट मीन्स यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पे या तो ऑप्शन ए होगा या ऑप्शन सी होगा या ऑप्शन डी होगा, ठीक है। अब हमने देखना है सेंटेंस, तो सेंटेंस में यूज़ हुआ है हमारे पास कैन, और हमारे पास रूल है कहीं पे भी हमारे पास कैन और मे होता है यूज़, वहाँ पे हम कुड और माइट का यूज़ करते हैं, यानी कि कैन आपका चेंज हो जाएगा कुड में। तो यहाँ पे कुड आपके पास देखो यूज़ हुआ है सिर्फ ऑप्शन नंबर डी में। इट मीन जो ऑप्शन नंबर डी है वो आपका बिल्कुल सही है। और साथ ही साथ अगर आप देखोगे जो नाउ है वो आपका चेंज हुआ है देन में, और नाउ आपका हमेशा चेंज होता है देन में। It mean option number D आपका बिल्कुल सही है। The man asked his son if he could go to the town then. जब भी आपका लास्ट में नाउन होगा, टुमारो होगा, टुडे होगा, यस्टरडे होगा, उसको आपने हमेशा चेंज करना, उसको एज इट इज सेम बिल्कुल मत रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, द बॉय से इन्वर्टेड कॉमा स्टार्ट स्पीच शुरू हो गई है, honesty is the best policy. तो आप सभी को पता होगा जो honesty is the best policy है, ये एक ट्रुथ है, रियलिटी है। इट मीन जो आपके पास स्पीच है ना, honesty is the best policy, यहाँ पे आपका कोई भी चेंज नहीं होगा। साथ ही साथ अगर आप देखोगे तो बॉय से है, अगर कहीं पे भी आपके पास से होता है वो आपका हमेशा से में ही रहता है। अगर सेज टू होता है तो आपका वो टेल्स में चेंज होता है। इट मीन जो यहाँ से है वो से दैट में चेंज होएगा, और यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए सही हो सकता है या आपके पास ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि से दैट से दैट यहीं पे यूज़ हुआ है। अब बात करते हैं जो हमारे पास स्पीच थी वो है honesty is the best policy. तो आप देखोगे ऑप्शन नंबर ए में आपके पास लिखा है the boys says that honesty is the best policy, और ऑप्शन नंबर डी में लिखा है the boys say that honesty was the best policy. Is M R होगा चाहे वॉज वर होगा आपके पास दिया हुआ, वो आपके सेम रहेगा अगर आपके पास कोई ट्रुथ या रियलिटी की बात होगी। इट मीन यहाँ पे इज का यूज़ होगा, वॉज का यूज़ नहीं होगा। तो आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Gaurav said inverted comma start where have you been, साथ में क्वेश्चन वाचक चिन्ह। इट मीन यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है और यहाँ पे आस्क्ड का यूज़ होगा, और आस्क्ड सिर्फ आपका ऑप्शन नंबर ए में है। It mean option number A आपका बिल्कुल सही है।
बट अगर यहाँ पे सब में आस्क्ड दिया होता तो हम पता कैसे लगाते, तो उसका रूल आपको याद रखना। आपके पास एक रूल है, कहीं पे भी आपके पास have been या हैज़ बीन दिया होता है, आप उसको हमेशा हैड बीन में ही चेंज करते हो। और अगर आप देखोगे हैड बीन भी यहाँ पे सिर्फ ऑप्शन नंबर ए में ही यूज़ किया गया है। It means option number A ही आपका बिल्कुल सही है। ये मैंने इसलिए बताया क्योंकि कई बार क्वेश्चन में आपके पास सब में आस्क्ड दिया हो सकता है, तो आप पता कैसे लगाओगे, तो आपने उस टाइम ये वाला रूल याद रखना, हैज़ बीन होगा या फिर have been होगा, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपने उसको हमेशा हैड बीन में ही चेंज करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, he said to me, inverted comma start, speech शुरू हो गई है, you will miss the train. तो आपने अगर सेंटेंस पढ़े तो यहाँ देखो आपके पास दिया गया है he said to me. अगर आपके पास कहीं भी सेड टू होता है वो आपका हमेशा चेंज होता है टोल्ड में, और टोल्ड आपके पास ऑप्शन नंबर ए में है और ऑप्शन नंबर डी में है। It mean या तो ऑप्शन ए सही होगा या ऑप्शन नंबर डी। तो अब इसका पता हम लगाएंगे रूल से, आखिर ए है सही या आपके पास डी। तो रूल है आपके पास कहीं पे भी आपके पास विल या शैल होता है, आप उसको चेंज करते हो वुड और शुड में। It means जो आपके पास यहाँ पे you will है तो ये आपका चेंज हो जाएगा वुड में, और यहाँ पे वुड आपके पास यूज़ हुआ है ऑप्शन नंबर ए में, और ऑप्शन नंबर डी में तो आपका will he लिखा गया है। It means option number A आपका बिल्कुल सही है। He told me that I would miss the train. कहीं पे भी ऐसे सेंटेंसेस आते हैं आपने हमेशा रूल देखना। अगर आपने रूल्स की वीडियोस नहीं देखी है तो आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो, वहाँ पे सारी की सारी वीडियोस लाइव है, रूल्स आपको बहुत हेल्प करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, Ritu said, inverted comma start, speech शुरू हो गई, please lend me a pen. तो यहाँ पे देखो आप प्लीज़ का यूज़ हुआ है। मैंने इस वीडियो के स्टार्टिंग में ही कहा है कहीं पे भी आपके पास प्लीज़ का यूज़ होता है वहाँ पे आप हमेशा रिक्वेस्ट कर रहे हो किसी से। It mean जो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी है वो बिल्कुल सही है। बाकी ना तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ना यहाँ पे बैग है, ना यहाँ पे ऑर्डर दिया जा रहा है। अगर ऑर्डर होता है तो वहाँ पे आप कभी भी प्लीज़ का यूज़ नहीं करोगे, इसको ध्यान में रखना। प्लीज़ का यूज़ हो गया तो आप वहाँ पे बैग नहीं बल्कि रिक्वेस्ट कर रहे हो। It mean यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, the lawyer said, inverted comma start, the law always believes in the evidence. तो ये आपके पास एक प्रकार का ट्रुथ है और रियलिटी है, जो लॉ है वो बिलीव करता है एविडेंस के ही ऊपर। तो यहाँ पे आप यूज़ करोगे the lawyer said that, ये आपके पास सब में है। बाकी जो इन्वर्टेड कॉमास के अंदर आपकी स्पीच है उसमें कोई भी चेंज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये एक आपके पास ट्रुथ है, रियलिटी है। और मैंने बहुत बार कहा है कभी भी ट्रुथ होती है, रियलिटी होती है, कोई हिस्ट्री होती है, कोई फैक्ट होता है या कोई हैबिट्स होती है, वो आप बिल्कुल भी चेंज नहीं करोगे, वो आपकी बिल्कुल सेम रहती है। It means यहाँ पे अगर आप देखोगे ऑप्शन नंबर ए में है आपके पास the lawyer said that The law always believed, यहाँ पे ऊपर बिलीव्स है तो बिलीव्स का बिलीव्स रहेगा, बिलीव्ड नहीं होगा। ऑप्शन नंबर ए आपका बाहर। ऑप्शन नंबर बी की बात करें तो यहाँ पे लॉ के बाद शुड है और शुड का यूज़ नहीं होगा क्योंकि यहाँ रियलिटी है तो सेम रहेगा। और अगर ऑप्शन नंबर डी की बात करते हैं तो वहाँ पे हैज़ का यूज़ हुआ है, बट ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सेम है। The lawyer said that the law always believes in the evidence. It mean option number C आपका बिल्कुल सही है। ना यहाँ शुड का, ना वुड का, ना हैज़ का, ना हैव का, किसी का यूज़ नहीं होगा, ना वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ होगी, जो फॉर्म यूज़ हुई है वो ही वो रहेगी, बिल्कुल सेम रहेगी। It mean option number C आपका बिल्कुल सही है यहाँ पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, she said inverted comma start यानी कि स्पेस शुरू हो गई है, my mother is cooking food. तो सेड है तो सेड that होएगा आपके पास, और जो माय है वो आपके पास यहाँ पे हर में चेंज होएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे शी की बात हो रही है। अगर यहाँ पे ही की बात होती है तो आप हिम में चेंज करते हैं, बट यहाँ शी की बात है तो यहाँ हर का यूज़ होगा। और ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर सी में आपके पास हर का यूज़ किया गया है। It mean या तो ऑप्शन नंबर ए सही है या ऑप्शन नंबर सी। अब इसका पता हम लगाएंगे रूल से। रूल हमारे को बताता है, हमारे पास अगर कहीं पे भी is M R का यूज़ होता है, साथ में I N G लगा होता है, जैसे कि इस कुकिंग है ना, यहाँ पे कुकिंग देखो I N G लगा है, it means जब भी हमारे पास कहीं पे is M R होगा प्लस I N G होगा, उसको हम हमेशा चेंज करेंगे वॉज वर में, साथ में I N G. तो यहाँ पे देखो वॉज का यूज़ आपके पास हुआ है ऑप्शन नंबर ए में, ऑप्शन नंबर सी में नहीं हुआ है। It mean यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। She said her that her mother was cooking food, यहाँ ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही है। तो फिलहाल आज की वीडियो में तो बस इतना ही। आशा है कि आज की वीडियो आप सबके लिए हेल्पफुल रही होगी और आपके जो डाउट्स थे वो थोड़े बहुत क्लियर हुए होंगे। बाकी वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और अपना प्यारा सा कमेंट भी ज़रूर कर लेना। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।